Hello everyone, good morning, welcome once again to Swami Vivekananda Institute. मैं शिवम पांडे एक बार आज फिर से आपके सामने, और जैसा कि मैंने बताया है, अगर जो बच्चे नए हैं उनको बता दूं कि यहाँ स्वामी विवेकानंद इंस्टीट्यूट पे मेरे जो लेक्चर्स होते हैं वो स्पेशली cuet एग्जाम्स को लेके टारगेट किए जाते हैं। इसका मतलब मैं आपको जो जीके जीएस का सिलेबस पढ़ाऊंगा वो पढ़ाऊंगा cuet एग्जाम्स के पर्पज से। अगर कोई एसएससी का बच्चा है तो वो रिवाइज कर सकता है छोटी मोटी चीजें, बट मेरा टारगेट होता है कि cuet में लेवल उतना डीप नहीं होता। cuet में क्या होता है, कट टू कट क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि बच्चा ट्वेल्थ पास है, उसको बस नॉमिनल चीजें पता होनी चाहिए जिससे कि उसकी जनरल नॉलेज टेस्ट हो जाए। तो उस हिसाब से मैं आपके यहाँ पे सिलेबस को डिजाइन किया गया है, उसी हिसाब से आपके लेक्चर्स को डिजाइन किया गया है, और आपको उसी के हिसाब से मैं लेक्चर्स डिलीवर करता हूँ। तो आज जो आप पढ़ने वाले हैं वो पॉलिटी का पार्ट पढ़ने वाले हैं। देखिए मैंने आपको पॉलिटी में पढ़ा क्या दिया पहले मैं बता दूं, और मैं आपको फिर से पहले भी बता चुका हूं कि cuet की अगर कोई बच्चा preparation कर रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि जब एग्जाम ट्वेल्थ की खत्म हो जाएगी और उसके बाद वो तैयारी करे तो कुछ होगा। देखिए बेसिकली क्या होता है कि अगर आप cuet को टारगेट कर रहे हैं तो किसी भी चीज़ की तैयारी पैरेलल चलती है बाबू, तो पैरेलल लगे रहिए, जब भी मौका मिलता है एक वीडियो देख लीजिए, यूट्यूब ही है ना, एक वीडियो देख लीजिए, cuet स्पेशल है देख लीजिए, चालीस मिनट का वीडियो है, थोड़ा सा भगा के देख लीजिए, तब भी आप बीस मिनट देखेंगे तो आपके पास, और फिर अपने नोट्स में नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि चीज़ों को नोट्स वाइज बहुत अच्छे से लिखवाया जाता है। इससे क्या होगा, जब आप तैयारी के टाइम पे रहेंगे ना, जब आपके एग्जाम आएंगे तो आप कई बच्चों से काफ़ी आगे होंगे, ठीक है, आगे होंगे, प्लस आपकी जनरल नॉलेज अच्छी रहेगी, तो एक कॉन्फिडेंस लेवल अप रहेगा क्योंकि आपने तैयारी पहले से की है। तो बस हल्की हल्की पैरेलल में चलते रहिए। अगर आप इलेवेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं, आपके पास टाइम इतना अच्छा खासा है कि जब नेक्स्ट cuet एग्जाम्स की डेट्स आएगी ना, आप वेल रेडी रहेंगे, आपको किसी क्रैश कोर्स की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे सारे वीडियोस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए, पॉलिटी में मैंने आपको पढ़ा दिया फंडामेंटल राइट्स, उसके साथ साथ मैंने आपको पढ़ा दिया था पॉलिटी में कि पार्ट्स क्या होते हैं, प्रीएम्बल पढ़ा दिया गया, पार्ट्स पढ़ा दिए गए, इसके साथ साथ आपको पॉलिटी में पढ़ा दिया गया नंबर ऑफ शेड्यूल्स, और उसके साथ मैंने आपको पढ़ाया प्राइम मिनिस्टर और उसके फंक्शंस को। अब मैं बताता हूं कि देखिए तीन ब्रांच होती है, एक होती है एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और लेजिस्लेटिव। तो लेजिस्लेटिव में आपके President बाकी हैं, आज उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। एग्जीक्यूटिव आपको पढ़ा दी गई है, और उसके बाद बचती है जुडिशरी का पार्ट। जुडिशरी में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को देखेंगे, लेकिन आज हम स्पेशली पहले पढ़ने वाले हैं कि President क्या है, प्रेसिडेंट्स की पावर क्या है, थोड़ा सा वाइस President के बारे में देखेंगे और कोशिश करेंगे कि जुडिशरी को भी यहीं पे देख लिया जाए, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि हमारी मैक्सिमम चीज़ें आज कवर हो जाएंगी और पॉलिटी फिर ज़्यादा आपकी बचेगी नहीं, क्योंकि cuet में पॉलिटी को बहुत डेप्थ लेवल पे नहीं लेके जाना है, जनरल जनरल चीज़ें सबके बारे में जाननी है। तो चलिए शुरू करते हैं। वैसे तो हम सभी को पता है ये पुरानी है, इस टाइम में श्री द्रौपदी मुर्मू जी हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये हमारे इससे पहले एक्स President थे हमारे, ये ये एक्स President थे। लेकिन आपको ये जानना है कि President को क्या कहा जाता है, first citizen of India. President को भारत का प्रथम नागरिक, फर्स्ट सिटीजन of India कहा जाता है। एक चीज ये माइंड में होनी चाहिए। इसके अलावा आप सभी को पता है कि हमारे यहाँ President क्या होते हैं, इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं। क्या होते हैं, इनडायरेक्टली इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं। तो अगर कोई इनडायरेक्टली इलेक्टेड है, इसका मतलब क्या होगा, उसके पास पावर बेटा नॉमिनल होंगी। एक्चुअली नॉमिनल का हमारे यहाँ President बस अपने मर्जी से चाय पीनी और खाना खा सकता है, बाकी इनडायरेक्टली इलेक्टेड होने की वजह से इसके पास कोई भी खास पावर नहीं होती है। तो इनका इलेक्शन कैसा होता है, इनडायरेक्ट होता है। तो उन्हीं सब चीज़ों के बारे में थोड़ी थोड़ी जाने देखनी है, थोड़ी थोड़ी चीज़ें जाननी है कि क्या होता है, क्या पावर होती है। इनकी दो तीन POWERS होती हैं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। तो चलिए बढ़ते हैं इस पर और समझते हैं इसको क्या है। अब देखिए भाई, चाहे इंडिया में, हमारे यहाँ कंट्री में इंडिया हो या वर्ल्ड लेवल पे कोई भी काम होगा, चाहे कंट्री के अंदर या कंट्री के बाहर, वो सारे काम किसके नाम पे किए जाते हैं? President के नाम पे किए जाते हैं। सारी सिग्नेचर किसकी होती है? President की होती है। ये इस ये नॉमिनल हेड होते हैं हमारे यहाँ के। जो नाम कहते हैं नॉमिनल हेड मतलब नाम मात्र के मुखिया, मेन पावर किसी और के हाथ में होती है। और क्यों होती है वो मैंने आपको पिछले लेक्चर में प्राइम मिनिस्टर के बारे में जब पढ़ाया तो वहीं पे बता दिया था कि प्राइम मिनिस्टर के हाथ में मैक्सिमम पावर क्यों होती है। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब देखिए ये फिगर आपको साफ साफ बताता है कि देखिए दो तरह की, मैंने कल ही आपको बताया था लास्ट लेक्चर में कि जब पार्लियामेंट, दो तरह की डेमोक्रेसी होती है, एक पार्लियामेंट्री फॉर्म होती है, डेमोक्रेसी दो टाइप की होती है, एक पार्लियामेंट्री, जहाँ पार्लियामेंट्री होगी जैसे इंडिया में, यहाँ पे हेड कौन होंगे, यहाँ पे हेड होंगे प्राइम मिनिस्टर जी, और एक होती है presidential form. Presidential form, presidential form कहाँ पे है सर? प्रेसिडेंशियल फॉर्म है यूएसए में, अभी डोनाल्ड ट्रंप पहले थे, अभी तो जो बाइडन जी हैं, तो वहाँ पे हेड कौन होगा? President होगा। ये थोड़ा सा, और इसके अलावा ये क्या है? कैबिनेट मिनिस्ट्री है। ये क्या है? कैबिनेट मिनिस्ट्री है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो प्राइम मिनिस्टर है प्लस कैबिनेट मिनिस्टर मिल के President को सजेशन देते हैं कि आपको, कि हमें ये काम करना है। एक्चुअली सारे डिसीजन ये लेते हैं, तो उसको सजेशन वर्ड यूज किया जाता है। फिर President को करना क्या होता है? अपनी साइन करनी है कि भाई जाओ। अब ऐसा नहीं कि President ना चाहे तो साइन ना करे, उसको साइन करना ही करना है, क्योंकि वो डायरेक्टली इलेक्टेड पर्सन ही नहीं है। यूएसए में तो वो डायरेक्टली इलेक्टेड होता है, वहाँ प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। तो यूएसए के President और इंडिया के President में जमीन आसमान का फर्क है। यहाँ इक्वलिटी आप ऐसे कह सकते हैं, हालाँकि POWERS में मामले में बहुत ज़्यादा अलग है, लेकिन यूएसए में पावरफुल ये है और इंडिया में पावरफुल ये है। तो पैरेलल यहाँ पे आप समझिएगा तो ज़्यादा ईजी रहेगा आपके लिए। चलिए इसको और अच्छे से समझते हैं कि प्रेसिडेंट्स की कौन कौन सी पावर होती हैं, ये जानना हमारे लिए जरूरी है। यहाँ से आपके क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है, क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। लेजिस्लेटिव POWERS है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशियल है, फाइनेंशियल है, डिप्लोमेटिक है, मिलिट्री इमरजेंसी, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आते हैं इमरजेंसी पावर, इसको इंपॉर्टेंट लगा लीजिए।
इसको हम पढ़ेंगे, इसको अच्छे से पढ़ेंगे कि इमरजेंसी POWERS PRESIDENTS की क्या होती हैं। अच्छा, ये सारी पावर, जैसे कि वर्ड मैंने बोला नॉमिनल, मतलब नॉमिनल ही है, ये सारा सजेशन इनको कैबिनेट मिनिस्ट्री देती है, जो कैबिनेट मिनिस्ट्री कहती है वही इनको करना पड़ता है इन सारे मामलों में। लेजिस्लेटिव पावर में क्या होगा, देखिए हम हमारे यहाँ जो पार्लियामेंट मैंने कल आपको पढ़ाया था, तो पढ़ाया था पार्लियामेंट का मेन पार्ट होता है President, President plus Lok Sabha, okay, Lok Sabha and Rajya Sabha, ये मिलके पार्लियामेंट मतलब बनता है। तो आप समझ लीजिए कि इसका ये बहुत एक तरह से कह सकते हैं कि मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं लोकसभा और राज्यसभा को मिला के और President को मिला के पार्लियामेंट के। तो चलिए समझते हैं इनको कि ये क्या है। देखिए अब जो चीजें मैं यहाँ बता रहा हूँ उसको ध्यान से समझेंगे तो चीजें आसान रहेंगी आपके लिए। लेजिस्लेटिव पावर में समझिए क्या होता है। मैंने आपको बताया था कि जैसे कि लोकसभा और राज्यसभा की जब आप बात करते हैं तो मैंने आपको इसमें बताया होगा कि इनके तीन सेशन होते हैं। कितने होते हैं? तीन सेशन होते हैं साल में। कौन कौन से? एक बजट सेशन होता है, एक मानसून सेशन होता है और एक विंटर सेशन होता है। डेट्स भी लिखवाई थी कि बजट सेशन फेब में स्टार्ट होता है, एक जुलाई में स्टार्ट होता है और एक नवंबर में स्टार्ट होता है। तो the parliament conducts three session each year. एक साल में कितने सेशन होते हैं? तीन सेशन होते हैं। ये चीजें आपकी यहाँ पे रिवाइज भी हो जाएँगी। एक साल में तीन सेशन होते हैं। The President summon both of the house of the parliament and progress them. तो ये सेशंस कौन बुलाता है? So President will call this sessions. इन तीनों सेशंस की शुरुआत President के थ्रू की जाएगी। Okay, he can dissolve the Lok Sabha. इसका मतलब क्या होगा डिसॉल्व द लोकसभा? कल ही मैंने आपको इसलिए समझा दिया था ताकि इनकी powers को आपको अच्छे से समझ पाए पिछले लेक्चर में। जिनको नहीं समझ में आ रहा होगा एक बार वो पार्लियामेंट और प्राइम मिनिस्टर की powers को अच्छे से देख लेंगे, अच्छा वीडियो है तो आपको चीजें ये ज्यादा समझ में आएँगी। डिसॉल्व का मतलब अगर प्राइम मिनिस्टर ने, प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन दे दिया, पहला तो हो गया रिजाइन दिया, अगर रिजाइन दिया तो President कहेंगे कि now this Lok Sabha, this government is ended, या ये सरकार इनकी मोदी जी की सरकार, अगर मोदी जी ने रिजाइन दिया तो मोदी जी की सरकार खत्म होती है। और फिर वो क्या करेगा, मेजॉरिटी पार्टी को ऑफर करता है। देखिए President का मेन काम क्या है इलेक्शन के टाइम पे, जो मेजॉरिटी में आया President उनको मैसेज भेजेंगे कि भाई आइए और अपनी मेजॉरिटी प्रूफ कीजिए। तो आए मेजॉरिटी वाले आए, अब वो बोलेंगे कि चलो, मैंने कल ही बताया था कि प्राइम मिनिस्टर अपॉइंटेड पोस्ट है, तो प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट कौन करता है, President अपॉइंट करते हैं। तो कहेंगे कि भाई चलो अपने लीडर का नाम बताओ, तो बताएँ मोदी जी, तो मोदी जी को प्राइम मिनिस्टर बना दिया। फिर मोदी जी से पूछेंगे अच्छा चलिए आप बताइए आपके कैबिनेट मिनिस्ट्री में कौन रहेगा, तो जिन जिन का नाम मोदी जी बोलेंगे वो सारे के सारे कैबिनेट मिनिस्टर और President की साइन होती चली जाती है। ठीक है, तो लोकसभा को डिसॉल्व करने का भी होता है। दूसरा क्या होता है, अगर मान लीजिए कि भाई आ, कहते हैं कि अविश्वास, नॉन कॉन्फिडेंस मोशन होता है एक नॉन कॉन्फिडेंस। इसका मतलब क्या होता है नॉन कॉन्फिडेंस? इसमें ऐसा होता है कि कभी-कभी लगता है कि जब कोलिजन वाली गवर्नमेंट चलती है, मिक्स सरकार, कोई मेजोरिटी में नहीं रहता, दो पार्टी मिलकर सरकार बनाती हैं, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि ऐसा लगता है अपोजिशन को दावा करती है कि इसकी पार्टी में फूट पड़ गई, ये मेजोरिटी में नहीं है, तो नॉन कॉन्फिडेंस बिल आता है, वो वो भी President के थ्रू पास किया जाता है उस टाइम पे। तो उसमें क्या होता है, अगर सामने वाले ने मेजोरिटी प्रूफ कर दी तो ओके, नहीं प्रूफ कर पाई तो भी डिसॉल्व हो जाएगा। दोनों चीजों में यहाँ पे होता है। देखते हैं भाई, नॉमिनेशन पावर कल ही मैंने आपको पढ़ा दी थी कि नॉमिनेशन पावर कहाँ से अडॉप्ट की गई है, आयरलैंड से। आयरलैंड से President की नॉमिनेशन की पावर अडॉप्ट की गई है, जिसमें ये ट्वेल्व राज्यसभा में करते हैं और दो एंग्लो इंडियन, जिसको मैंने बताया कि अब ये फिनिश हो चुका है, अब ये नहीं करता। तो राज्यसभा में अभी भी ट्वेल्व मेंबर्स को अपॉइंट करने की पावर किसके पास है, President के पास है। वो members art, science, literature, social, sports, इन सबसे जुड़े होने चाहिए, इसमें कुछ अच्छा काम किया हो तो उनको राज्यसभा का member as a due respect बनाया जाता है। जैसे इसमें आप देखिए मैरी कॉम जी, आप सभी को पता है ना, she is a world champion boxer from India. So Mary Kom ji की बात की जाए तो मैरी कॉम जी को इससे पहले मिस्टर सचिन तेंदुलकर जी को भी किया गया था, रेखा जी को किया गया था। रेखा जी अभिनेत्री हैं, अगर आपको ना पता हो तो आप अपने मम्मी पापा से पूछेगा, वो बता देंगे, उनकी जनरेशन की हैं। तो रेखा जी को किया गया था। तो ऐसे टाइम टू टाइम लोगों को अपॉइंट किया जाता है राज्यसभा मेंबर में, किसके थ्रू, President के थ्रू। एज ए, ये एक तरह का रिस्पेक्ट होता है उनके वर्क के लिए। इसके अलावा क्या होता है भाई, अब बात करते हैं, कल मैंने आपको समझाया था कि तीन तरह के बिल होते हैं, एक मनी बिल, एक फाइनेंस बिल और एक होता है अमेंडमेंट बिल। ओके, और बताया था कि क्या होते हैं भाई। फाइनेंस बिल मतलब किसी भी तरह का बजट, बजट जैसे मनी बिल तो क्या होता है, सरकार के डेली खर्चे होते हैं, इसको राज्यसभा रोक नहीं सकती, इस पे लोकसभा की सारी पावर होती है डेली बजट चलाने के लिए। उससे जो थोड़ा डिफरेंट होगा, अदर खर्चों की बात होती है तो वहाँ पे फाइनेंस बिल आता है। सरकार के डेली खर्चों के अलावा कोई प्रोजेक्ट वगैरह पे खर्चे हैं तो फाइनेंस बिल में आ जाएगा। और अमेंडमेंट बिल जब कोई नया रूल रेगुलेशन लाया जाए, कोई न्यू रूल रेगुलेशन लाया जाए तो वो किसमें आता है, अमेंडमेंट बिल में आता है। तो अगर कोई चीज अमेंडमेंट बिल, तो सवाल यह है कि मनी बिल की अगर आप बात करेंगे तो मनी बिल या स्टेट रिकॉग्नाइजेशन बिल किसी स्टेट से रिलेटेड है कि भाई स्टेट नया बन रहा है समथिंग, या मनी बिल है सरकार के डेली खर्चे, वो बिना इनके अप्रूवल के पास नहीं होता। हालांकि आया तो ये मना नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा माना जाता है कि इस पे इनका अप्रूवल जरूरी है। ठीक है, तो कोई बात नहीं कि कोनो बिल्स को अप्रूवल भी कौन देते हैं, President देते हैं। चलिए कोई बात नहीं। ऑर्डिनेंस का मतलब क्या होता है? ऑर्डिनेंस का मतलब आ, आप कह सकते हैं कच्चे कानून। अब सबको सर कच्चे कानून क्या होते हैं, इसका मतलब क्या होता है कि जब पार्लियामेंट वर्क नहीं करती, parliament is in non working, election वगैरह टाइम में कुछ ड्यूरेशन ऐसा आता है कि पार्लियामेंट वर्क नहीं करती या पार्लियामेंट लॉ नहीं बनाती, उस टाइम पे कुछ तीन चार महीने की चीज़ों को डील करने के लिए कुछ कानून बनाए जा सकते हैं और उसकी अप्रूवल कौन दे सकता है, President दे सकता है। ठीक है, तो ऑर्डिनेंस पूछा जाए तो ऑर्डिनेंस, हालांकि ये बिल, ये कानून मान्य होंगे कि नहीं, ये लॉ मान्य होंगे कि नहीं, ये डिपेंड करता है कि जब पार्लियामेंट स्टार्ट होती है और उसने दो तीन महीने के अंदर उस कानून को अप्रूव नहीं किया तो वो कानून डिसॉल्व हो जाता है, निरस्त माना जाता है, फिर उसकी कोई वैधता, वैलिडिटी नहीं रह जाती है। लेकिन इमरजेंसी सिचुएशन में या नॉर्मल सिचुएशन में कंट्री को रन करने के लिए President ऑर्डिनेंस बिल पास कर सकते हैं, जिसको कच्चे कानून कहा जाता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए वैलिड नहीं होते जब तक कि पार्लियामेंट इसकी वैलिडिटी पे मोहर नहीं लगाती, जब वो स्टार्ट होती है वर्क करना। अब देखते हैं एग्जीक्यूटिव पावर। तो देखो एग्जीक्यूटिव पावर में इनका यही काम है कि जब इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन के बाद जो मेजॉरिटी पार्टी आती है, मेजॉरिटी पावर, मेजॉरिटी पार्टी को ये बुलाते हैं, इनवाइट करते हैं और कहते हैं कि भाई चलो बताओ आपका लीडर कौन होगा, तो कहते हैं भाई मिस्टर मोदी जी। तो मिस्टर मोदी जी को प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करते हैं। क्या करते हैं? अपॉइंट करते हैं। कल ही बताया था कि किस आर्टिकल के अंदर ये अपॉइंटमेंट होती है, ठीक है। तो अपॉइंट किया जाता है, इसके साथ साथ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को भी अपॉइंट करते हैं। वैसे तो अगर मैं ढंग, ढंग से बात करूं तो जितनी भी अपॉइंटमेंट होती है वो सब President के नाम पे होती है। मतलब आप समझ लीजिए जब भी अपॉइंटमेंट की बात होगी ना सेंट्रल लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे अपॉइंटमेंट पूछ दे, फिर किस ऑफिसर का पूछ रहा है, किस कमीशन का पूछ रहा है, कुछ आपको नहीं पता, आप समझो ब्लैंक हो, लेकिन उसने किसके बारे में पूछा, अपॉइंटमेंट के बारे में पूछा, तो आपको आंख मूंदे बिना सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे लगा देना है President. अगर वही स्टेट लेवल पे पूछ दिया तो स्टेट लेवल पे गवर्नर होते हैं। कौन होते हैं? गवर्नर होते हैं। अच्छा, हर एक स्टेट का गवर्नर होता है और इन गवर्नर की भी अपॉइंटमेंट कौन करता है? President करता है। किसके सजेशन पे? प्राइम मिनिस्टर के सजेशन पे। तो प्राइम मिनिस्टर सजेस्ट करते हैं कि इस पर्सन को इस स्टेट का गवर्नर बनाया जाए, तो वो गवर्नर वहां पे बैठता है। तो जो रोल President का एक कंट्री में होता है वही रोल एक गवर्नर का एक स्टेट में होता है। सेम पावर लगभग में एंजॉय करते हैं, सिमिलर पावर एंजॉय करते हैं, वही रुतबा होता है उसका स्टेट लेवल पे। तो आपको समझ में आ गया कि गवर्नर का क्या रोल हो यहाँ पे। चलिए, जैसा कि मैंने क-, इन सब के बारे में मैंने कल बता दिया है आपको, पिछले वीडियो में बता दिया, तो आप एक बार देख लीजिएगा। Attorney general of India highest law officer होते हैं। ये क्या होते हैं? हाईएस्ट लॉ ऑफिसर, इसका मतलब क्या हो गया कि इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ अगर कोई भी केस होगा तो ये उसके वकील होंगे, तो इन्हें अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। फिर comptroller auditor general of India CAG, इसके बारे में कल बताया था कि ये गवर्नमेंट के अकाउंट्स को ऑडिट करती है, गवर्नमेंट अकाउंट्स को क्या करेंगी, ऑडिट करेंगी और देखेंगी कि गवर्नमेंट के जो पैसे हैं वो सही जगह खर्च हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन के हेड, जो इलेक्शन कमीशन होगा, इलेक्शन कमीशन के हेड को भी कौन अपॉइंट करेंगे? अच्छा, यही सारी चीजें मैंने प्राइम मिनिस्टर में भी बताई थी। प्राइम मिनिस्टर में क्यों बता दी? उसका रीजन है कि प्राइम मिनिस्टर का ही सजेशन होता है कि इस ऑफिसर को अपॉइंट करो, ये तो बस साइन करते हैं, ठीक है। तो ये प्राइम मिनिस्टर की भी एग्जीक्यूटिव पावर में आ जाता है कि प्राइम मिनिस्टर अपॉइंटमेंट के लिए नाम देता है और President को उसको फॉलो करना पड़ता है, ये डिफरेंस होता है। अब बात करते हैं, तो यही चीज है, देखिए कि जितने भी स्टेट्स के गवर्नर होंगे, जितने भी स्टेट्स के गवर्नर होंगे वो कौन करेंगे, President अपॉइंट करेंगे। Council of minister president appoint करते हैं। वही चीजें घूम फिर के आ रही हैं, ज्यादा है नहीं कुछ President में, नॉर्मल नॉर्मल चीजें हैं। आपको कुछ आर्टिकल्स जानना हो तो मैं आपको बता दूं कि देखिए भाई, President की बात की जाए तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, कि एलिजिबल कैसे हैं, President की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होती है, कैसे आप कहेंगे कि भाई ये पर्सन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होती है, तो समझिए। President बनने के लिए you should be 35 year plus, 35 year plus, you should be Indian citizen, आपको इंडियन सिटीजन होना चाहिए। आप लोकसभा या राज्यसभा के इलेक्शन के लिए क्वालिफाई होने की कैपेबिलिटी रखते हो, मतलब किसी लाभ के पोस्ट पे ना हो और कोई क्राइम रिकॉर्ड आपका ना हो, ये दो चीजें आपको याद रखिएगा, इंडियन सिटीजन होना। इसके बाद आप क्या हो सकते हैं, इलेक्शन। इलेक्शन का क्या होता है, इनडायरेक्टली होता है। कितने साल के लिए, 5 ईयर के लिए। इनका टेन्योर कितना होगा सर, टेन्योर होगा 5 ईयर, 5 ईयर के लिए President बनते हैं। इसके अलावा और क्या होता है भाई, इनको ओथ कौन दिलाता है, कई बार पूछा गया। ओथ का मतलब वो शपथ पत्र की मैं घोषणा करता हूँ, तो ओथ जो दिलाता है वो होते हैं chief justice of India. Okay, chief justice of India इनको ओथ दिलाएंगे। अगर इनको रिजाइन देना है, रेजिग्नेशन देना है भाई, रिजाइन देना है, तो ये अपना रेजिग्नेशन देते हैं वाइस President को। किसको, वाइस President को। और अगर वाइस President को रेजिग्नेशन देना होता है तो वो किसको देगा, President को। तो ये एक दूसरे में एक्सचेंज ऑफर रखते हैं कि अगर रेजिग्नेशन देना हुआ तो हमारे President किसको देंगे, वाइस President को देंगे, और वाइस President किसको देंगे, President को देंगे। इजी है। इसके अलावा अगर President किसी रीजन से एब्सेंट है, President की डेथ के कंडीशन में अगर इनकी डेथ हो गई तो कौन बनेगा नेक्स्ट President? जो वाइस President होंगे। कौन होंगे? वाइस President होंगे। अगर वाइस President भी अवेलेबल नहीं है किसी रीजन से, so chief justice of India, कौन? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को President माना जाता है। ठीक है, तो चीफ जस्टिस एक ही बार ऐसे पूरी हिस्ट्री में हुआ है जिसमें President ने, President की डेथ या वो हट जाते हैं, वाइस President अपनी पोस्ट से रिजाइन कर देते हैं क्योंकि उनको President का इलेक्शन लड़ना होता है, और उसी बीच चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को ब्लैंक खाली हो जाती है तो इंडिया का President माना जाता है। अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी ना रहे तो जो भी सीनियर मोस्ट जज होगा सुप्रीम कोर्ट का वो हो जाएगा। ऐसे ही ओथ में अगर chief justice of India available नहीं है तो जो भी सीनियर मोस्ट जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट के उनको ये मौका मिलता है कि वो President को ओथ दिलाएंगे। तो I think अभी आपको यहाँ पे सब, आ, समझ में आ गया होगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कुछ और चीज़ों की तो समझिए जुडिशियल पावर से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें और बता दूं कि अगर President को निकालना हो, अगर इनकी पोस्ट से हटाना हो, पोस्ट से हटाना हो तो क्या करेंगे भाई? पोस्ट से हटाना हो तो इसका एक सिंपल सा तरीका होता है, इस प्रोसेस को इम्पीचमेंट कहते हैं, क्योंकि President है तो आप उनको ऐसे नहीं निकाल सकते कि चलो तुमने अच्छा काम नहीं किया, तुम्हारे ऊपर आरोप है, चलो निकल जाओ। ना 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 ना, President है, इंडिया का फर्स्ट सिटीजन है, इसके लिए आपको एक प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं इम्पीचमेंट कहते हैं, और ये आर्टिकल 61 में है। इम्पीचमेंट आर्टिकल पूछा जाता है तो आर्टिकल 61 में ये मेंशन किया गया है कि by which process President should be removed, so impeachment कहते हैं। हिंदी में इसे कहते हैं, जो बच्चों को जानना हो, महाभियोग कहते हैं। ये प्रोसेस होता है। हालांकि आज तक कोई इंडियन President इम्पीचमेंट के थ्रू निकाले नहीं गए हैं, क्योंकि ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। इसके लिए होना क्या चाहिए कि लोकसभा, लोकसभा प्लस राज्यसभा, राज्यसभा के सभी मेंबर्स को ऐड करके 4 से डिवाइड कीजिए। मतलब लोकसभा प्लस राज्यसभा के 1/4 मेंबर जब अप्रूव कर दें, अप्रूव करेंगे, संसद में, पार्लियामेंट में होती है ये, पार्लियामेंट में इनका केस जाएगा, अगर अप्रूव करेंगे तो President को उसकी पोस्ट से हटाया जाता है, जो कि आजकल इंडिया में हुआ नहीं, क्योंकि एक बहुत बड़ी मेजोरिटी है जिसको प्रूव करना आसान नहीं है। ओके, तो इसके रीजन से ये नहीं होते हैं। इसके बाद अगर आप बात करें तो लेजिस्लेटिव powers मैंने आपको बता दी कि लेजिस्लेटिव पावर में ये 12 लोगों को अपॉइंट करते हैं, एग्जीक्यूटिव पावर में सारे बिल्स पे साइन वगैरह करते हैं और अपॉइंट करते हैं President को और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं। अपॉइंटमेंट पावर में आपने देख लिया सारे गवर्नर्स को अपॉइंट करेंगे, जितने भी मेन ऑफिसर्स हैं उनकी अपॉइंटमेंट इनके नाम पे होगी, तो अपॉइंटमेंट पावर हो गई। ओके, जुडिशियल पावर क्या है भाई?
तो देखिए, President किसी की सजा माफ कर सकते हैं। पैराडॉन का मतलब सजा माफी। अगर President के पास फाइल गई तो President के पास, हालांकि ये भी पॉलिटिकल प्रेशर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो प्राइम मिनिस्टर या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बिहाफ पे, क्योंकि जज जज थोड़ी हैं, लेकिन हाँ ये पावर है, पैराडॉनिंग पावर कहते हैं इसे। ये पैराडॉन्स लिखा है, इसी को कहते हैं पैराडॉनिंग पावर। कभी कभी पूछा जाता है कि पैराडॉनिंग पावर क्या होती है, तो ये पैराडॉनिंग पावर है जिसमें वो सजा माफ कर सकते हैं। Okay, sentence of any person convicted of any offence, तो अगर किसी भी तरह से कोर्ट ने उसको दिया है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, तो President क्या कर सकते हैं, उसको माफ कर सकते हैं। ये एक पावर होती है पैराडॉनिंग पावर, ये President को दी गई है। कुछ केसेस में ये अप्लीकेबल भी हुआ है। हर साल President के ऑफिस में बहुत सारी पिटिशन जाती है सजा माफ़ी के लिए, सब अप्रूव नहीं होती है। कुछ रेयर पॉलिटिकल केसेस में जिसका इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा हुआ हो उस केस में ऐसा होता है, अदरवाइज पॉसिबल नहीं है ये। ओके, इसके बाद आप बात करेंगे इनकी कुछ और powers की, तो फाइनेंशियल पावर की बात करते हैं। तो मैंने फाइनेंशियल पावर में बताया था कि जो बजट होता है, मनी बिल के बारे में देखा ही था, प्लस बजट में भी, बजट भी क्या होता है, ये अप्रूव करते हैं। तो देखिए सब चीज़ में अप्रूवल लगना है इनका यार, सीधी बात है, और बिना सोचे समझे अप्रूव करना, ये पढ़ते भी नहीं है। तो इस साल बजट किसने पेश किया? निर्मला सीतारमन जी पेश करती है, जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री मिनिस्टर हैं। हम बात करेंगे इनकी कि ये मिलिट्री पावर में जान लीजिए, he is the head of all the army, he is the head of, he is the head of all three forces. ये ऑल थ्री फोर्सेस के हेड होते हैं। इसी के साथ जितने भी यूनिवर्सिटीज होते हैं उन सभी यूनिवर्सिटीज के एक कुलपति माना जाता है, हेड माना जाता है। ऑटोमेटिकली आप इंडिया के President हैं तो इंडिया में जितनी यूनिवर्सिटीज हैं उसके आप हेड हो गए, तीनों मिलिट्री के हेड हो गए। ओके, तो ये तीनों मिलिट्री के हेड माने जाते हैं। और देखिए जब रिपब्लिक डे होता है तो उस पर सैल्यूट जो परेड होती है वो President के लिए होती है, और जब इंडिपेंडेंस डे होता है तो वो प्राइम मिनिस्टर के लिए होती है परेड। ये याद रखिएगा, ये थोड़ा सा डिफरेंस है। ओके, तो ये तीनों के हेड होते हैं। अब बात आती है इमरजेंसी पावर, ये मुझे आपको समझानी है, समझिएगा इसको कि इमरजेंसी पावर क्या है। अच्छा, इसको मैं नेक्स्ट स्लाइड से समझाऊं तो ज़्यादा सही रहेगा। चलिए, President, देखिए इमरजेंसी लगती है, हालांकि इमरजेंसी पहले पार्लियामेंट में जाती है। कहाँ जाती है? पार्लियामेंट में जाएगी, पार्लियामेंट में बिल जाएगा, जब यहाँ से अप्रूव होगा तो इमरजेंसी लगाई जाती है, कोई बात नहीं। लेकिन ये powers क्या है, ये पूछी जाती है। तो देखिए तीन आर्टिकल होते हैं, ये आर्टिकल वाइज याद रखिएगा, इजी रहेगा, बिना आर्टिकल के इजी नहीं होने वाला। तो आर्टिकल 352 पहली क्या है, नेशनल इमरजेंसी क्या होती है समझाता हूँ। दूसरी क्या है, President रूल, आर्टिकल 356, और एक होती है फाइनेंशियल इमरजेंसी। ये तीनों क्या है समझते हैं। जैसा कि लिखा है आर्टिकल 352 कहता है दो केसेस में लगता है। पहला, एक्सटर्नल अटैक, एक्सटर्नल अटैक, भाई बाहर से किसी कंट्री ने हम पे हमला कर दिया, बाहरी कंट्री से हमला हो गया, जैसे कि 1962 में चाइना से वॉर हुई, 1971 में पाकिस्तान से वॉर हुई, तीन बार लगी अब तक हमारे पास। और 1975 में इसे कहते हैं इंटरनल वायलेंस, इंटरनल वायलेंस कहते हैं इसको, आंतरिक अशांति कहते थे। मतलब जब कंट्री के अंदर के ही लोगों ने गवर्नमेंट के खिलाफ हथियार उठा लिए हों, जैसे पंजाब वगैरह में लगा था, तो इसको इंटरनल वायलेंस कहते थे, ठीक है, आंतरिक अशांति। इसके बिहाफ पे, मतलब ये तो एक तरह से वायलेशन था कॉन्स्टिट्यूशन का, मिसयूज था। ये क्या था, एक तरह से मिसयूज किया गया था। इसमें क्या होता है कि जब इमरजेंसी लगती है तो लोकसभा का कार्यकाल जो टेन ईयर फाइव ईयर होता है उसको वन ईयर आप बढ़ा सकते हैं विदाउट इलेक्शन के। तो इस इलेक्शन इसको लगा के वन ईयर, और इसमें क्या होता है कि इमरजेंसी में लोगों में सारे फंडामेंटल राइट बैन हो जाते हैं, आर्मी कंट्रोल करती है चीज़ों को सरकार के आदेश पे। तो क्या होता है कि सरकार जिसको चाहे उसको जेल में डाल सकती है, जिस पार्टी को चाहे उसको बैन कर सकती है। तो जब इमरजेंसी लगी थी, मिसयूज ऑफ पावर हुआ था इंदिरा गांधी जी के टाइम पे, इसका बहुत ज़्यादा अपोज किया गया। इसके बाद इंदिरा गांधी जी की सरकार भी गिर गई, उसके बाद अगले इलेक्शन में जीती भी नहीं, वो मोरारजी राय देसाई, मोरारजी राय देसाई की जनता पार्टी की सरकार आई थी, उस इमरजेंसी की ही देन थी। तो किसमें, इंटरनल वायलेंस में क्या हो गया, आंतरिक अशांति में क्या हो गया कि जब कंट्री के ही कुछ लोग आपस में, दो स्टेट के लोग या किसी स्टेट के लोग आपस में सरकार के खिलाफ हथियार उठा ले तो उसे इंटरनल वायलेंस कहा जाता है। तो 1975 में उसी पे लगी थी। तो ये तो हो गया, ठीक है। President रूल कब लगता है, ठीक है, ये स्टेट्स पे लगता है। कहाँ पे लगता है, स्टेट में। कब लगता है, ऐसा हो कि कोई भी पार्टी मेजॉरिटी में ना आए, कोई भी पार्टी मेजॉरिटी में ना आए, ठीक है। जब कोई भी पार्टी मेजॉरिटी में नहीं आती है और वो कोलिजन गवर्नमेंट में, जैसे इलेक्शन हुआ, मेजॉरिटी में कोई पार्टी नहीं है, उसके अलावा अब वो मिलकर सरकार नहीं बना रहे, उन पे अंदर में नई सेटिंग हो रही है, उनको किसी को मिनिस्ट्री ज़्यादा चाहिए, किसी को बोलता है मेरा चीफ मिनिस्टर चाहिए, कोई बोलता है मेरी मिनिस्ट्री चाहिए। तो इसमें क्या होता है कि दिक्कत होती है कि कभी कभी कोई गवर्नमेंट बनती ही नहीं है, जैसे महाराष्ट्र में बहुत बुरा हाल चल रहा है इस टाइम। तो जब कोई भी गवर्नमेंट बनती ही नहीं है उस केस में भाई वहाँ क्या लग जाता है, President रूल, और ये बेस मैक्सिमम लगाया जाता है सिक्स मंथ के लिए, ऐसा टाइम दिया जाता है। पहले तो President पूरी कोशिश करते हैं, गवर्नर उस स्टेट का पूरी कोशिश करेगा कि भाई पहले तो वहाँ पे इलेक्शन हो जाए, नहीं हुआ तो President रूल लग गया। अब इसमें छः महीने के अंदर वहाँ पे फिर से इलेक्शन कराए जाते हैं, और जब कोई सरकार बनती है, अगर फिर से नहीं बनी तो छः छः महीने के लिए बढ़ाया जाता है, तो President रूल लगाया जाता है। वैसे कोई भी इमरजेंसी छः महीने से ज़्यादा की नहीं लगाई जाती है। फिर अगर उसने भी, भी हालात कंट्रोल नहीं है तो फिर अगले छः महीने, फिर अगले छः महीने, और ऐसे कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, मैक्सिमम लिमिट नहीं है कहाँ तक बढ़ाई जा सकती है। सबसे ज़्यादा लगी है यूपी में, यूपी में ये नाइन टाइम लगी है, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी, पॉलिटिकल अगर आप बात करें तो पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की स्टेबिलिटी की कमी में अगर पॉलिटिकल स्टेबल कोई कोई स्टेट नहीं है तो वहाँ पे President रूल लगने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है। अगर कोई भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आ रही है, वहाँ पे दिक्कत आ रही है, तो वहाँ पे क्या लगा दिया जाएगा, President रूल लगा दिया जाएगा। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में लगे हैं, कोई यूपी ही नहीं है, ऐसे बहुत सारे स्टेट हैं जहाँ पे ये कई बार लगाया जा चुका है। इसके बाद अगर आप बात करेंगे लास्ट फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल 360, जो अभी तक इंडिया पे कभी भी नहीं लगा है। अच्छी बात यह है कि इंडिया के फाइनेंशियल क्राइसिस में इंस्टेबिलिटी होती है, लेकिन आज तक कभी भी यहाँ पे हमारे यहाँ फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगी है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि कभी भी हमारे यहाँ फाइनेंशियल इमरजेंसी आज तक लगी नहीं है। चलिए, अगर हमने तो यहाँ पे क्या होता है, President का चैप्टर ओवर होता है, हम President के बारे में पढ़ चुके हैं। अब हम थोड़ा सा यहीं लगे हाथ वाइस President के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि इसके लिए कुछ अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं। वाइस President में आ, कुछ दो चार पॉइंट हम जान लेंगे तो हमारा काम हो जाएगा। तो हमें किसके बारे में जानना है, वाइस President के बारे में जानना है कि वाइस President के क्या रूल होते हैं। कभी कभी का दो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा, हालांकि वाइस President जी के बारे में मैंने आपको बता दिया था थोड़ा सा कि वो क्या होते हैं, राज्यसभा के हेड होते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा बहुत वाइस President के बारे में कि क्या होता है। वो भी इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं। तो अगर मैं बात करूँ वाइस President of India, तो वाइस President of India की जो लगभग में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो President की तरह ही है। तो ऐसा बोला जाता है he is the head of Rajya Sabha, Rajya Sabha by post. भाई इन राज, अगर जो कोई भी हमारे यहाँ वाइस President बनेगा वो राज्यसभा का हेड होगा। ये क्या है, बाई पोस्ट होता है, इसके लिए कुछ भी अलग से करने की जरूरत नहीं है। ओके, और आर्टिकल 63 के बारे में मेंशन किया गया है। आर्टिकल 63 बताता है इसके बारे में, आर्टिकल 63 बताता है। इनका भी इलेक्शन जैसे इलेक्टोरल कॉलेज इनडायरेक्टली होता है, तो ये भी क्या होते हैं, इनडायरेक्टली इलेक्टेड होंगे। क्या होंगे, सिमिलरिटी है, इनडायरेक्टली इलेक्टेड है। इनडायरेक्टली इलेक्टेड होने के अलावा और क्या है, इसके अलावा आप कहेंगे सर कि आ, इनकी बात की जाए तो ये भी फाइव ईयर का टेन्योर होता है। कितने साल के होते हैं, फाइव ईयर का टेन्योर होता है, पाँच साल से ज़्यादा ये भी नहीं रह सकते हैं। इसके अलावा अगर आप बात करें वाइस President की तो बहुत ज़्यादा नहीं, क्वालिफिकेशन सेम है, ओके, और टर्म ऑफ ऑफिस सेम है, इसके अलावा कुछ खास नहीं। तो वाइस President में इतना ही जानिएगा, लगभग में सिमिलर है, ये एक आर्टिकल जान लीजिए और ये राज्यसभा के हेड होते हैं ये जान लीजिए, दो ही तीन चीज़ें जाननी है आपको। वाइस President से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा, बहुत होगा तो पूछ लिया जाएगा। राज्यसभा का के हेड कौन होते हैं, तो आप बोल देंगे वाइस President of India. अगर इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूछ लिया जाए तो वही थर्टी फाइव ईयर प्लस होने चाहिए, इंडियन सिटीजन होने चाहिए, ब्ला ब्ला ब्ला, जो सेम होती है वही होती है, उसमें ज़्यादा रिपीटेशन की ज़रूरत नहीं है। फाइव ईयर का टेन्योर होता है, इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं। ये अपना रेजिग्नेशन किसको देंगे, President को देंगे, और President किसको देगा, इनको देगा, ठीक है। तो ये तो हो गई आपकी किसके बारे में, प्रेसिडेंट्स की पावर के बारे में। अब हम मैं आपको कुछ और चीज़ें बताने जा रहा हूँ इसमें, थोड़ी सी जुडिशरी मैं बताऊंगा आपको, ताकि आपको चीज़ें आसानी से समझ में आए। जुडिशियल पावर मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। तो चलिए समझते हैं इंडिया की जुडिशरी को भी हम समझ लेते हैं कि जुडिशरी कैसे वर्क करती है। जुडिशरी इंडिया में कैसी है, इंडिपेंडेंट है। जुडिशरी के मैक्सिमम सिस्टम हमने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट और इम्पीचमेंट का पार्ट कहाँ से लिया, यूएसए से लिया। ये मैंने आपको पिछले लेक्चर में बता दिया था कल कि कौन कौन से अपॉइंटमेंट होते हैं, कहाँ से क्या हमने अडॉप्ट किया है, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, तीन तरह की कोर्ट होती हैं, आप सभी को पता है। सबसे टॉप ऑर्डर में सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की रिट्स के बारे में मैंने आपको पढ़ा दिया है। फिर आप कहते हो सर हाई कोर्ट, ये सभी को पता है हालांकि, लेकिन फिर भी मैं लिख दे रहा हूँ ताकि इस चीज़ को डिस्कस कर सकें। और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होती है, क्या होती है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होती है। तो हाई कोर्ट क्या होती है, स्टेट लेवल पे होती है। मैक्सिमम तो ये स्टेट के कैपिटल में पाई जाती है, बट it's not compulsory. कई बार दो तीन स्टेट्स का मिला के एक ही हाई कोर्ट बना दिया जाता है, जैसे गोवा, मुंबई का एक ही हाई कोर्ट है, ठीक है। तो इसके रीजन से अलग अलग बातें हैं। तो हम समझते हैं कि इन कोर्ट्स के क्या क्या powers हैं और ये कोर्ट किस तरह से वर्क करती हैं, क्या क्या इनमें होता है, इन सभी के बारे में आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि हाई कोर्ट क्या है, सुप्रीम कोर्ट क्या है और इनके powers को हम और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए बता देते हैं आपके पहले हाई कोर्ट के जो जज होते हैं, हाई कोर्ट के जज जिसे चीफ जस्टिस of India कहते हैं या एंड सो ऑल कहते हैं, तो कोर्ट्स की हाई कोर्ट्स के जजेस की पावर क्या होती है और ये क्या क्या कर सकते हैं, इनको क्या क्या powers यहाँ पे दी गई हैं, ठीक है। तो इसको समझते हैं कि powers of high court जजेस, सुप्रीम कोर्ट जजेस, पहले सुप्रीम कोर्ट के बारे में पढ़ते हैं, सुप्रीम कोर्ट, ओके। चलिए समझते हैं।
तो देखिए सुप्रीम कोर्ट हमारे इंडिया का हाईएस्ट कोर्ट होता है, ज्यादा कुछ नहीं जानना। ये कहाँ पे है? दिल्ली में है। चंद्रचूड़ जी इस समय क्या है, इसके, अ, सुप्रीम कोर्ट के हेड है। सुप्रीम कोर्ट फाइव रिट, फाइव तरह की रिट जारी करता है। कितनी? फाइव तरह की रिट्स जारी करता है। फाइव रिट्स के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया, तो आपको उसके लिए पहला वीडियो देखना पड़ेगा, दूसरा वीडियो देखना पड़ेगा पॉलिटी का, ठीक है। फाइव रिट्स जारी करता है, इन्हीं फाइव रिट्स के थ्रू वो फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों मिलके क्या है, फंडामेंटल राइट्स के प्रोटेक्टर हैं। क्या है? फंडामेंटल राइट्स के प्रोटेक्टर हैं, राइट्स को प्रोटेक्ट करते हैं। इसके अलावा सवाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जज बनने की, सुप्रीम कोर्ट का जज बनने की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ये है कि आप ten year, ten year high court में लॉयर रहे हों, टेन ईयर हाई कोर्ट में लॉयर रहे हों and five year as a जज रहे हों, फाइव ईयर एज अ जज वर्क किया हो, ठीक है। दस साल एज अ हाई कोर्ट में लॉयर प्लस फाइव ईयर जज, जब आप ये क्राइटेरिया पास करते तो आपको सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं, सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस बनने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये होती है कि ten year this plus five year this, ये एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। और इनकी एज लिमिट की बात की जाए कि वैसे तो फाइव ईयर का टेन्योर होता है, ठीक है, क्या होता है, फाइव ईयर का टेन्योर होता है। तो और एज लिमिट की बात की जाती है कि देखो सीधी बात है, क्या अगर इनका टेन्योर बोला जाए, टेन्योर के बारे में समझो, फाइव ईयर का टेन्योर होगा या सिक्सटी फाइव ईयर, इसका मतलब क्या समझो कि भाई जिस दिन ये अपॉइंट किए गए, जिस दिन ये अपॉइंट किए गए वहां से पांच साल, और मान लो कि कोई बंदा सिक्सटी वन की एज में अपॉइंट होता है तो उसका तो पांच साल कंप्लीट होने से पहले क्या हो जाएगा, सिक्सटी फाइव ईयर। तो जो पहले कंप्लीट हो जाए, अगर भाई कोई चालीस पैंतालीस की एज में बनता है तो फिर वो आराम से पांच साल कंप्लीट करेगा, लेकिन कोई बहुत ज्यादा ओल्ड एज में बनता है तो सिक्सटी फाइव ईयर और इसके पहले अगर भाई पैंसठ का हो गया तो तुरंत रिटायर होना पड़ेगा, पैंसठ का नहीं हुआ तो पांच साल कंप्लीट करेगा, ठीक है। So what comes early, whatever, whatever comes early, जो पहले आ जाए उसके हिसाब से आप कह सकते हैं कि यही क्या होगी इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो आपसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही पूछा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए आपके पास टेन ईयर का एज ए लॉयर और फाइव ईयर एज ए जज होना चाहिए, ठीक है। ये होती है आपकी eligibility criteria of supreme court, right. अब बात कर लेंगे कि हाई कोर्ट जजेस की क्या होती है। तो देखिए इसके अलावा अगर आप बात करें मिनिमम, अ, की जो अपर एज लिमिट होती है वो बात आती है कि इंडिया का सिटीजन होना चाहिए, ओके, और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो देखिए भाई, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात की जाए तो टेन, इसका भी टेन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसी की तरह पूरा का पूरा होता है कि ये क्या होना चाहिए, टेन ईयर लोअर कोर्ट में। अब आप कहेंगे कि इसका भी क्या होगा, हाई कोर्ट का टेन ईयर लोअर कोर्ट में ये जज रहा हो और प्लस लॉयर रहा हो और पाँच साल जज रहा हो, सेम चीज़ है। बट वो क्या होगा, अब अपने से लोअर कोर्ट में, जिस कोर्ट में जाना उसके लोअर कोर्ट में आपको प्रैक्टिस करनी है। तो आपके लिए इतना ही एनफ है, इससे ज़्यादा डिटेलिंग क्वेश्चन आपसे पूछे नहीं जाने वाले हैं। ओके, तो आपके लिए high court, supreme court, lower court में इतना ही। और इसी के साथ आपका लगभग में जुडिशरी का थोड़ा सा पार्ट खत्म होता है, क्योंकि जो मेन होती है वो रिट्स होती हैं। रिट्स ऑलरेडी आपको पढ़ा दी गई है, तो जब रिट्स ऑलरेडी पढ़ा दी गई है तो आपको उसमें जाके देख लेना है, इसके लिए परेशान नहीं होना है। और इस तरह से आपका क्या है कि ये अपने आप में कंप्लीट होता है, ठीक है, कि इससे ज़्यादा बाकी एलएलबी वगैरह की डिग्री वगैरह तो लेनी ही पड़ेगी अगर किसी को बनना है, और कोई बात नहीं है। मिनिमम क्वालिफिकेशन वगैरह जो भी होता है वो वही होता है कि एलएलबी वगैरह की डिग्री करने के बाद, जो भी लॉ की पढ़ाई करने के बाद होता है, उसके बाद क्या करते हैं ये इसी तरह से। अच्छा, कोर्ट्स के मैं बात करूं तो एक चीज़ बस याद रखिएगा कि दो तरह के कोर्ट्स होते हैं, एक फौजदारी होती है और एक दीवानी कचहरी होती है। दीवानी और फौजदारी में फ़र्क समझिएगा, एक क्रिमिनल कोर्ट होती है और एक फैमिली कोर्ट जैसा कुछ आप कहते हो ना। क्रिमिनल कोर्ट में क्या होता है भाई, क्रिमिनल कोर्ट में क्राइम जो करते हैं उनको सजा दी जाती है। और एक कोर्ट होती है, दो तरह की कचहरी होती है जहाँ पे होती है, जहाँ पे जमीनी मसले होते हैं, शादी विवाह, जैसे कि जमीन किसी की किसी ने हड़प ली या कुछ हड़प ली, वो मसले जहाँ सुलझाए जाते हैं वो क्या होते हैं, वो अपने आप में क्या होते हैं, वो होते हैं, फिर वो फौजदारी में आ जाते हैं। तो ज़मीनी मामले फौजदारी में आते हैं और ठीक है, तो जैसे एक तरह का क्रिमिनल कोर्ट होगा और एक नॉर्मल जहाँ पे ज़मीनी वगैरह मामले सुलझाए जाते हैं उस तरह की कोर्ट होती है। तो दो तरह की कोर्ट होती है, दो तरह के क्राइम होते हैं, दो तरह के वकील होते हैं, ठीक है। तो ये बस जनरल सेंस में याद रखिएगा। तो आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। इस वीडियो में आपने पढ़ा President, President की पावर और थोड़ी सी जो जानकारी थी जुडिशरी के बारे में आपने हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बारे में वो भी जान ली। तो इतना इनफ है CUET exams के लिए, इससे ज़्यादा डिटेलिंग की जरूरत नहीं है। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, चीज़ें सही लगी हो, तो चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए वीडियोस को, ताकि आपके मैक्सिमम फ्रेंड्स इसको जान सकें। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में, अगले लेक्चर्स में कुछ और वीडियोस के साथ। आपको इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, हिस्ट्री सब कुछ यहाँ पे मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, तो बने रहिए यहाँ पे। Thank you everyone, have a good day, bye.